हेलो एवरीवन, आज मैं आप सबके साथ में बिल्कुल नए तरीके की एक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये रेसिपी आप तो पसंद करेंगे, साथ में आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं पारले जी बिस्किट का यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने दो पैकेट पारले जी बिस्किट लिया है, दस वाला पैकेट, आप चाहे तो पाँच वाला भी ले सकते हैं। तो पारले जी बिस्किट बच्चों को बहुत पसंद आती है, पारले जी बिस्किट बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। तो यहाँ पर हमने दो पैकेट पारले जी बिस्किट लेना है। बिस्किट को हमने यहाँ पर प्लेट में निकाल लिया है, आप देख पा रहे होंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस में हमने रख दिया है कढ़ाई, इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। तो यहाँ पर आप घी का यूज़ करें, घी से ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो घी हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम डाल देंगे parle g biscuit. Parle g biscuit को अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर घी थोड़ा सा आपको ज़्यादा चाहिए होगा इस बिस्किट को तलने के लिए। तो बिस्किट को अच्छे से तल लेते हैं। इसमें सिर्फ आपको एक मिनट ही लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। तो यहाँ पर बिस्किट हमारा तैयार हो चुका है। इसको थोड़ा सा हम पलटा देते हैं। पलटाने से इसका जो दोनों तरफ से कलर है ना, बहुत ही बढ़िया तरीके का कलर आएगा। तो यहाँ पर इसको हम पहले पलटा देते हैं। आज की रेसिपी बहुत ही इजी तरीके की रेसिपी है और इसको बिल्कुल नए तरीके से मैं बनाकर तैयार कर रही हूँ। रेसिपी को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा तो ही आपको समझ में आएगा कि हम क्या बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने बिस्किट को अच्छे से पलटा दिया है, इसका कलर आप देख पा रहे होंगे। अभी हम इसको निकाल लेते हैं और निकाल करना इसको पहले हम ठंडा करेंगे, उसके बाद ही हम इसको बनाना शुरू करेंगे। तो आज की रेसिपी जितनी ज़्यादा टेस्टी है ना, उतना ही बनाना आसान है। आप बहुत ही आसानी से इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं, बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर हमने इसको निकाल लिया है एक बाउल में, अच्छे से हमने इसको ठंडा कर लिया है। ये देख पा रहे होंगे आप, बहुत बढ़िया से ये ठंडा हो गया है और इसका कलर भी आप देख पा रहे होंगे कितना बढ़िया कलर आया है। इसको मैं तोड़ तोड़ के दिखा रही हूँ, ये देख पा रहे होंगे कितना बढ़िया आ गया है और इसमें ना घी की खुशबू आ रही है। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा बाउल लिया है और इसमें डालेंगे हम मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर इसमें ज़रूर से डालिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे। तो यहाँ पर हमने तीन चम्मच मिल्क पाउडर लिया है, आप देख पा रहे हैं तीन चम्मच हमने मिल्क पाउडर लिया है। और इसके साथ में हम डालेंगे दूध, जो काउ मिल्क होता है वो लिया है मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पर एक कप लेना है आपको दूध।
तो ये ठंडा दूध है, मैंने दूध को सुबह ही गर्म कर लिया था, तो यहाँ पर इसको ठंडा करके ही हमें लेना है, गर्म दूध नहीं लेना है। ठंडा दूध डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे, मिक्सर से मिक्स करेंगे जिससे कि इसमें गुठलियाँ नहीं रहेगा। तो ये देखिए हमने दूध को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब चलते हैं दोबारा से गैस की तरफ। इसमें हमने लिया है एक पैन और पैन को अच्छे से गर्म होने देना है। इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें और आधा कप जितना हम दूध डालेंगे और हम इसमें डाल देंगे हमारा मिल्क पाउडर वाला दूध। तो यहाँ पर टोटल दूध मैंने यहाँ पर काउ मिल्क दो आ, कप लिया है। आप देख सकते हैं दो कप से भी कम है यहाँ पर, क्योंकि मैंने एक कप पूरा फुल करके लिया है और एक आधा कप लिया है। दूध को अच्छे से मैंने उबाल लिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर मिल्क पाउडर का यूज़ जो हमने किया है ना, मिल्क पाउडर डालने से ये जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। जैसे ही दूध में उबाल आ गया है अच्छे से इसमें हमने डाल देना है तीन से चार चम्मच शुगर। तो मैं यहाँ पर शुगर का यूज़ थोड़ा सा कम कर रही हूँ। शुगर डालने के बाद हम इसको दोबारा से अच्छे से चला देते हैं और इसका ना एकदम मावा जैसे बनाकर तैयार करना है। इसको हमें मावा भी बन, नहीं बनाना है, पूरा मावा की तरह भी नहीं बनाना है, क्योंकि हमने इसमें शुगर डाला है। तो यहाँ पर हमारा ये तैयार हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। इस टाइम पे गैस को हमें कर देना है बंद और इसको ना ऐसे ही छोड़ देना है और इसको थोड़ा सा चलाकर ही छोड़ना है जिससे कि ये नीचे से ना लगे। गैस को हमने बंद करके निकाल लिया है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे biscuit को भी हमने अच्छे से तैयार करके ठंडा कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक मिक्सर जार लेंगे और इस biscuit को जो है तोड़ के मिक्सर जार में डाल देंगे। तो इसको ना एक लिक्विड जैसा बनाना है। लिक्विड जैसा बनाने के लिए ना इसमें आपको दूध भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही शुगर और ना ही पानी डालने की ज़रूरत है। जैसे ये मिक्सर में biscuit डालकर आप इसको चला देंगे ना, ये बिल्कुल लिक्विड जैसा बन जाएगा, मतलब कि ये एक घोल जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो मावा तैयार किया था तो इसको भी हमने अच्छे से तैयार कर लिया है। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं हमारा biscuit भी तैयार हो गया है। ये देखिए, ये बिल्कुल घोल जैसा बनकर तैयार हो गया है। इसमें मैंने दूध, पानी या शुगर वगैरह कुछ यूज़ नहीं किया है, क्योंकि इसमें घी डाला हुआ था ना, तो इसलिए इसका एक घोल जैसा बनकर तैयार हो गया। ये आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। इसमें हमने पैन में डाल दिया है मावा के साथ में, अच्छे से मिक्स करेंगे इसको, बहुत ही बढ़िया से आसानी से मिक्स हो जाता है। और ये मावा जो हमने तैयार किया है ये भी अच्छे से गर्म नहीं है, मतलब ठंडा नहीं है, इसको हल्का सा गर्म रहते रहते ही मिक्स करना है। अगर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो ये मिक्स नहीं होगा। तो यहाँ पर इसको मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर एक छोटा सा डब्बा ले लिए हैं। तो इसमें ना पहले मैंने एक दिन बर्फ़ी बनाकर बर्फ़ी जमाया था, बहुत ही बढ़िया से हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई थी। तो आज मैं इसी डब्बे का यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही छोटा डब्बा है, फिर भी इसमें बहुत ही बढ़िया से मिठाई बन जाती है। तो इसीलिए आज मैंने इसी का ही यूज़ करने के लिए ली हूँ। तो हम आज बना रहे हैं पारले जी बिस्किट की बर्फ़ी। बहुत ही शानदार, बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार होती है। आप एक बार इस रेसिपी को जब ट्राई करेंगे ना, बच्चे भी बहुत खुश हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने biscuit के जो मिश्रण है इसको डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, चम्मच से इसको सेट कर देंगे। इसको सेट करने के बाद जब आप इसको निकालेंगे ना, तब आप देख पाएंगे कितना बढ़िया तरीके की हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। मतलब कोई भी देख पर देख कर बोल ही नहीं पाएंगे कि इसको आपने पारले जी बिस्किट से बनाई है। आज की रेसिपी जो है बहुत ही शानदार तरीके की रेसिपी आप सबके साथ में मैं शेयर कर रही हूँ। रेसिपी अगर थोड़ी सी भी कहीं भी पसंद आई हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ में लाइक डन और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। आप सबके कमेंट और लाइक डन से बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट भी ज़रूर से कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पर मैंने इस biscuit के मिश्रण को सेट कर दिया है। इसके ऊपर ना हम थोड़ा सा पिस्ता डाल देते हैं, जिससे कि ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसको ना एक से डेढ़ घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो है ना आज की मज़ेदार रेसिपी, बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ दस रुपये की पारले जी बिस्किट से आप बाज़ार से भी बढ़िया मिठाई आप घर पे बना सकते हैं, बहुत ही शानदार तरीके से। तो ये देखिए बर्फ़ी हमारी अच्छे से सेट हो गई है। मैंने इसको डेढ़ घंटे के बाद फ्रिज से निकाला है और अभी मैं इसको प्लेट में निकाल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए जब मैं इसको निकाल रही हूँ कितना बढ़िया तरीके से ये निकल गया है, ये देख पा रहे होंगे। ये देखिए हमारी बर्फ़ी इतनी बढ़िया तरीके से सेट हो गई है, एकदम बाज़ार में जो मिलती है ना बर्फ़ी उससे भी बढ़िया तरीके से हमने घर पे बनाकर तैयार किया है। कितना बढ़िया लग रहा है दिखने में। इसको अभी हम कट करते हैं। तो कट करने के टाइम में आप इसको अपने मनपसंद अनुसार कट कर सकते हैं, जैसे भी आप कट करना चाहो। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा लंबे साइज़ में कट कर रही हूँ, जिससे कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगे। तो ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बढ़िया बनकर तैयार हुआ था। तो इसको हम कट करके प्लेट में निकाल लेते हैं। और ये मैं आपको थोड़ा सा तोड़ के दिखा रही हूँ, इतना ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ था ना, ये मुंह में जाते ही घुल जाने वाली बर्फ़ी हमारी बनकर तैयार हुई, वो भी पारले जी बिस्किट से, सिर्फ दस रुपये की बिस्किट से बहुत ही बढ़िया हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई। ये देखिए आप इसको किसी त्यौहार में भी बनाइए या फिर बच्चों को ऐसे भी बनाकर दे सकते हैं। तो मिलते हैं और एक रेसिपी में, तब तक के लिए thank you so much.